प्रिय बच्चों, नमस्कार। मैं कविता रावत आप सभी का राजनीतिक विज्ञान की कक्षा में स्वागत करती हूँ। आज हम कक्षा दसवीं की लोकतांत्रिक राजनीति पुस्तक का आठवां, जो कि इसका अंतिम अध्याय है, उस पर चर्चा करेंगे। अध्याय का नाम है लोकतंत्र की चुनौतियाँ। इस अध्याय में हम कुछ नया नहीं पढ़ने वाले हैं। हम केवल उन पहलुओं को फिर से देखेंगे जिनके बारे में हमने कक्षा नौवीं और दसवीं में राजनीतिक विज्ञान की हमारी पुस्तक में पढ़ा। हम चर्चा करेंगे लोकतंत्र से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के ऊपर, जैसे कि लोकतंत्र के सामने क्या-क्या चुनौतियाँ हैं, लोकतांत्रिक राजनीति को सुधारने के क्या कुछ किया जा सकता है, हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था अपने बर्ताव और नतीजों में किस तरह और अधिक लोकतांत्रिक बन सकती है। आइए चिंतन करते हैं चुनौतियों का। लोकतंत्र को मिलने वाली चुनौतियों के बारे में हम चिंतन करेंगे, उनका अध्ययन करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे इस अध्याय का नाम ही लोकतंत्र की चुनौतियाँ हैं। तो जान लेते हैं कि यहाँ चुनौतियों से हमारा क्या मतलब है। चुनौतियाँ वे मुश्किलें होती हैं जिनसे पार पाने की संभावना होती है, और एक बार जब हम किसी चुनौती से आगे बढ़ जाते हैं तो हम अपने लक्ष्य के थोड़ा निकट आ जाते हैं। हम सभी जानते हैं कि लोकतंत्र एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें लोग, मतलब देश की जनता, अपने नेताओं को चुनती है। और हमने कई बार ये पढ़ा और समझा है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था को बनाए रखने में कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। तो आइए बात करते हैं कुछ ऐसी ही चुनौतियों की। इन चुनौतियों को हमने तीन भाग में बांट दिया है और एक-एक करके हम इन सभी तरह की चुनौतियों पर चर्चा करेंगे। तो चुनौतियों के तीन प्रकार को हम यहाँ पे देख सकते हैं। पहला है आधार तैयार करने की चुनौतियाँ, जिसको हम फाउंडेशनल चैलेंज भी कहते हैं। जब किसी देश में हमें डेमोक्रेसी या लोकतंत्र को स्थापित करना होता है, उस दौरान हम कई चुनौतियों का सामना करते हैं। उन चुनौतियों को हम फाउंडेशनल चैलेंज या लोकतंत्र के आधार को तैयार करने की चुनौती कह सकते हैं।
दूसरा चैलेंज है विस्तार की चुनौती। विस्तार जिसका मतलब होता है एक्सपेंशन, तो इसीलिए हम इसको चैलेंज ऑफ एक्सपेंशन भी कहते हैं। विस्तार की चुनौती उन लोकतांत्रिक व्यवस्था में हो सकती है जहां किसी तरीके की चुनौती के कारण लोकतंत्र का विकास और विस्तार रुक जाए। तीसरा है लोकतंत्र को गहरा करने की चुनौतियां, जिसे हम challenge of deepening of democracy भी कहते हैं। तो आइए चर्चा करते हैं इन सभी तरह की चुनौतियों के ऊपर। सबसे पहले आधार तैयार करने की चुनौती। आधार तैयार करने की चुनौती से हमारा मतलब है वे दिक्कतें जो हमें किसी देश में लोकतांत्रिक व्यवस्था को स्थापित करने में आती है, जैसे मौजूदा गैर लोकतांत्रिक व्यवस्था को गिराना, सत्ता पर सेना के नियंत्रण को खत्म करना और एक कारगर शासन व्यवस्था को स्थापित करना। विस्तार की चुनौती से अभिप्राय है लोकतांत्रिक शासन के बुनियादी सिद्धांतों को सभी इलाकों, मतलब सभी लेवल्स में और समाज के सभी वर्गों और संस्थानों पर लागू करना। तीसरा जो हमारा चैलेंज है वह है लोकतंत्र को मजबूत बनाना। लोकतंत्र को मजबूत करने का मतलब है सभी लोकतांत्रिक संस्थानों, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को लोकतांत्रिक तरीकों से चलाना तथा आम लोगों की भागीदारी को बढ़ाना, वह अमीर तथा प्रभावशाली लोगों के नियंत्रण को खत्म करना। आइए अपनी स्क्रीन में कुछ कार्टून्स देखते हैं और इन कार्टून्स के आधार पर हम ये जानेंगे कि इन कार्टून्स में किस चैलेंज को दिखाया जा रहा है, किस चुनौती को दिखाया जा रहा है। तो पहले कार्टून में दिखाया गया है कि मुबारक को फिर से चुना गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे बैलेट बॉक्सेस दिखाए गए हैं पीछे, और ये बैलेट बॉक्सेस जो हैं वो अभी खुले भी नहीं हैं और मुबारक जो है उनको फिर से चुन लिया गया है। तो इसका मतलब है यहाँ पे रिगिंग हो रही है, हेरा फेरी हो रही है, कहाँ पे? चुनाव में। इसीलिए ये चैलेंज है डेमोक्रेसी के लिए। डेमोक्रेसी, अब हमने तीन चैलेंजेस की बात करी है डेमोक्रेसी में। सबसे पहले हमने फाउंडेशनल चैलेंज की बात की, फिर हमने चैलेंज ऑफ एक्सपेंशन की बात की और फिर हमने चैलेंज ऑफ डीपनिंग की बात की। तो मैं चाहूँगी कि आप बताएं कि इस कार्टून में डेमोक्रेसी को कौन सा चैलेंज दिया गया है। मेरे ख्याल से इस कार्टून में डेमोक्रेसी को मिला है चैलेंज ऑफ एक्सपेंशन। अब बात करते हैं दूसरे कार्टून की, लोकतंत्र पर नज़र। आप देख सकते हैं जो पावरफुल लोग हैं, शक्तिशाली लोग हैं, वो लोकतंत्र पर नज़र रख रहे हैं। तो इसका मतलब इस देश में लोकतंत्र जो है वो सभी संस्थानों में नहीं पहुंचा है। तो इसीलिए इस चैलेंज को हम कह सकते हैं चैलेंज ऑफ एक्सपेंशन। तो आइए बढ़ते हैं अगले कार्टून्स की ओर।
आप देख सकते हैं इस कार्टून में दिखाया गया है कि उदारवादी जो लोग हैं वो लैंगिक समानता की बात करते हैं। यहाँ पे लिबरल पार्टीज़ के कुछ लीडर्स दिए गए हैं और लिबरल पार्टी लैंगिक समानता की बात करती है, महिलाओं के समान अधिकार की बात करती है। पर हम कार्टून में खुद देख सकते हैं कि इतने सारे लीडर्स में से केवल एक ही महिला लीडर है। तो हम ये पता लगा सकते हैं या जान सकते हैं कि लिबरल पार्टी में खुद ही लैंगिक समानता की कमी है। तो आपको ये पता लगाना है कि यहाँ पे डेमोक्रेसी को कौन सी चुनौती दी गई है। जी हाँ, ये डेमोक्रेसी को एक चुनौती मिली है जिसे हम कह सकते हैं चैलेंज ऑफ एक्सपेंशन। नेक्स्ट हम बात करते हैं अगले कार्टून की, जिसमें चुनाव अभियान का पैसे के बारे में बात की गई है। जो चुनाव में पैसा इस्तेमाल किया जाता है उसकी बात की गई है कि कई पार्टीज़ चुनाव में बहुत सारा पैसा यूज़ करती हैं और इस पैसे के कारण वे लोगों के वोट को खरीदना चाहती है। तो हम देख सकते हैं कि इस कार्टून के ज़रिए भी ये दिखाया गया है कि डेमोक्रेसी को एक चैलेंज मिला है, जिसे हम कह सकते हैं चैलेंज ऑफ एक्सपेंशन। आइए बात करते हैं कुछ और उदाहरणों की, और इन उदाहरणों में आपको बताना है कि लोकतंत्र को किस तरीके की चुनौती मिली है और उसका आपको विवरण देना है। ये तालिका आपकी पाठ्यपुस्तक पे भी है, आप उसमें इस तालिका को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं और उसको भर सकते हैं। तो पहला उदाहरण है मैक्सिको का। मैक्सिको में पीआरआई की पराजय के बाद 2000 में एक दूसरा स्वतंत्र चुनाव हुआ और इस चुनाव के बाद पराजित उम्मीदवारों ने चुनावी धांधली की शिकायत की। आप देख सकते हैं यहाँ पे लोकतंत्र को एक चुनौती मिली है और इस चुनौती का निवारण है कि चुनाव को एक सही तरीके से, एक लोकतांत्रिक तरीके से कराया जाए। तो अब हम बात करते हैं चीन की कम्युनिस्ट पार्टी का। चीन में कम्युनिस्ट पार्टी आर्थिक सुधार अपनाती है पर राजनीतिक सत्ता पर एकाधिकार बनाए रखती है। तो आप देख सकते हैं कि कम्युनिस्ट पार्टी का एकाधिकार है चीन में। इसका निवारण इस तरीके से किया जा सकता है कि जब चुनाव किए जाएं तो बहुत सारी पार्टीज हों और लोगों को चुनाव करने का और बहुत सारी ऑप्शंस में से चुनने का मौका मिले। नेक्स्ट हमारा उदाहरण है पाकिस्तान से। पाकिस्तान में जनरल मुशर्रफ जनमत संग्रह कराते हैं, मतदाता सूची में गड़बड़ी के आरोप लगते हैं। जनरल मुशर्रफ ने जनमत संग्रह करवाया था और उसके बाद मतदाता सूची में गड़बड़ी के आरोप लगाए थे मीडिया ने। तो हम देख सकते हैं यहाँ पे भी चुनाव की बात की जा रही है।
और चुनाव अगर किसी भी डेमोक्रेसी में, किसी भी लोकतंत्र में अगर चुनाव सही तरीके से, डेमोक्रेटिक तरीके से नहीं होते तो उसे हम एक फुल डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं कह सकते। तो आइए अब बात करते हैं इराक की। इराक में नई सरकार अपनी सत्ता कायम नहीं कर पाती और बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक हिंसा होती है। तो इस समस्या का निवारण सांप्रदायिक हिंसा को रोक कर किया जा सकता है। सरकार को ऐसी नीतियाँ अपनानी होंगी जिससे सांप्रदायिक हिंसा को रोका जाए। नेक्स्ट हमारा उदाहरण है दक्षिण अफ्रीका से। मंडेला का सक्रिय राजनीति से संन्यास, उनके उत्तराधिकारी जो कि मबेकी थे, उन पर गोरे अल्पसंख्यकों को दी गई कुछ रियायतों को वापस लेने का दबाव डाला गया। तो हम देख सकते हैं कि जो बहुसंख्यक लोग हैं वो अल्पसंख्यक लोगों पर दबाव डालते हैं और इस चुनौती का निवारण इस तरीके से किया जा सकता है कि किसी भी लोकतंत्र में, किसी भी डेमोक्रेसी में बहुसंख्यक लोग अल्पसंख्यक लोगों को दबा ना सकें। इस तरीके की सरकार को नीतियाँ बनानी पड़ेंगी। तो आइए बात करते हैं राजनीतिक सुधारों की। अब तक हमने बात की चुनौतियों की, पर हम ये भी जानते हैं कि हर चुनौती के साथ सुधार की संभावना जुड़ी होती है। इन सुधारों को हम राजनीतिक या लोकतांत्रिक सुधार कह सकते हैं। अगर आज हम यहाँ एक सूची बनाने बैठें कि हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था में क्या-क्या चुनौतियाँ हैं और इन चुनौतियों को कैसे पार किया जाए, तो लिस्ट बहुत लंबी हो जाएगी और हो सकता है कुछ समय बाद हमें अपनी सूची के कुछ पहलुओं को बदलना पड़े। हो सकता है सुधार के जो तरीके हमने सुझाए हैं वे चुनौतियों में सुधार ना कर पाए। तो क्यों ना हम एक दिशा निर्देश सोच लेते हैं जिसे ध्यान में रखते हुए भारत में राजनीतिक सुधारों पे विचार किया जा सके। सबसे पहली बात, जब भी हम सुधारों की बात करते हैं तो हम सोचते हैं एक कानून बना लिया जाए और सुधार हो जाएगा। तो कानून बनाकर राजनीति को सुधारा तो जा सकता है, परंतु हम ये भी जानते हैं कि हमारे देश में कई कानून हैं, लेकिन कानूनों को तोड़ा भी जाता है और उनसे बचने के उपाय भी खोज लिए जाते हैं। तो हर राजनीतिक चुनौती को कानून बनाकर या कानून में बदलाव कर कर नहीं सुधारा जा सकता।
तथा कानून बनाते या बदलते समय ये भी ध्यान रखना आवश्यक है कि उसका राजनीति में क्या प्रभाव पड़ेगा। कई बार परिणाम एकदम उल्टे निकल आते हैं। जैसे कि कई राज्यों में दो से ज़्यादा बच्चे वाले लोगों को पंचायती चुनाव लड़ने पे रोक लगा दी और इस कारण कई लोग इस अवसर से वंचित रह गए, जबकि इस कानून को लगाने की मंशा ये नहीं थी। देखिए, यहाँ कुछ चुनौतियाँ वे उनमें सुधार के कुछ प्रस्ताव दिए गए हैं। आप इन्हें पढ़ें तथा सोचिए कि कौन सा सुधार सबसे ज़्यादा प्रभावशाली रहेगा और क्यों। सबसे पहली चुनौती है डॉक्टरों की अनुपस्थिति। उत्तर प्रदेश सरकार ने एक सर्वेक्षण कराया और पाया कि ग्रामीण प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर पदस्थ अधिकतर डॉक्टर अनुपस्थित रहते हैं। वे शहरों में रहते हैं, निजी प्रैक्टिस करते हैं और महीने में सिर्फ़ एक या दो बार अपनी नियुक्ति वाली जगह पर घूम आते हैं। गाँव के लोगों को साधारण लोग, रोगों के इलाज के लिए भी शहर जाना पड़ता है और प्राइवेट डॉक्टर्स की बड़ी बड़ी फ़ीस देनी पड़ती है। आप देख सकते हैं स्क्रीन में यहाँ पे कुछ सुधार के प्रस्ताव भी दिए गए हैं। तो पहला प्रस्ताव है, सरकार को डॉक्टरों के लिए नियुक्ति वाली जगह में रहना अनिवार्य कर देना चाहिए, अन्यथा उनकी सेवा समाप्त कर दी जाए। दूसरा प्रस्ताव है, डॉक्टरों की उपस्थिति की जाँच के लिए जिला प्रशासन और पुलिस को अचानक छापा करना चाहिए। तीसरा प्रस्ताव दिया गया है कि ग्राम पंचायत को डॉक्टर के कामकाज की वार्षिक रिपोर्ट लिखने का अधिकार होना चाहिए और इस रिपोर्ट को पंचायत में रखना चाहिए। और सबसे लास्ट जो हमारा प्रस्ताव है वह है इस जैसी समस्याओं का समाधान उत्तर प्रदेश को कई टुकड़ों में बांटना है, जिससे प्रशासन कुशलता से चल सके। तो आप अपना प्रस्ताव दे सकते हैं कि इन जैसी चुनौतियों का निवारण करने के लिए क्या करना चाहिए। दूसरा हमारा जो चुनौती है वो है राजनीतिक दलों का चंदा। राजनीतिक दल कैसे अपना चंदा, कैसे अपना पैसा इकट्ठा करते हैं। लोकसभा का पिछला चुनाव लड़ने वाले प्रत्येक उम्मीदवार की संपत्ति औसतन एक करोड़ रुपए से ज़्यादा की थी। यह डर व्यक्त किया जा रहा है कि अब चुनाव लड़ना सिर्फ़ अमीरों या उनका समर्थन रखने वालों के लिए ही संभव है। अधिकतर राजनीतिक दल बड़े व्यावसायिक घरानों के चंदों पर निर्भर करते हैं। आशंका इस बात की है कि राजनीति में पैसों की यह बढ़ती हुई भूमिका गरीबों के खिलाफ जाएगी और अपने लोकतंत्र में जो थोड़ी बहुत आवाज़ वे उठा पाते हैं, उससे भी वंचित हो जाएँगे।
तो इस चुनौती में भी कुछ प्रस्ताव दिए गए हैं सुधार के लिए। पहला प्रस्ताव है, प्रत्येक राजनीतिक दल के वित्तीय लेखा जोखा को सार्वजनिक पब्लिक में कर देना चाहिए। इसका लेखा सरकारी ऑडिटरों से करवाना चाहिए। और दूसरा प्रस्ताव है, चुनाव का खर्च सरकार को उठाना चाहिए। पार्टियों को चुनावी खर्च के लिए सरकार कुछ रकम दे और नागरिकों को भी दलों में और राजनीतिक कार्यकर्ताओं का चंदा इकट्ठा करने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। ऐसे चंदों पर आयकर में छूट मिलनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि ये दो प्रस्ताव दिए गए हैं इस चुनौती से निवारण पाने के लिए। पर आप भी अपना प्रस्ताव दे सकते हैं और लिख सकते हैं। यहाँ स्क्रीन में एक बॉक्स दिया गया है जो कि आपकी पाठ्यपुस्तक में भी दिया गया है और इसमें आपको किसी ऐसी चुनौती के बारे में लिखना है जो आप फेस करते हैं। आप देखते हैं कि डेमोक्रेसी में, हमारे लोकतांत्रिक देश में कोई अगर चुनौती है, कोई समस्या है तो उसको आप लिख सकते हैं और उसमें सुधार के कुछ प्रस्ताव भी लिख सकते हैं। तो आइए बात करते हैं कि राजनेताओं को कैसे सुधारा जा सकता है। हम सभी कहीं ना कहीं ये समझते हैं कि हमारे देश में जो परेशानियाँ हैं, जैसे भ्रष्टाचार, दल बदल, जातिवाद, अपराध, सांप्रदायिक दंगे, इन सब का कहीं ना कहीं हमारे नेताओं, हमारे शासकों से नाता होता है। पर क्या इन राजनेताओं को बदलने मात्र से ये परेशानियाँ समाप्त हो जाएँगी? क्या जो नए नेता चुने जाएँगे वे भ्रष्ट नहीं होंगे? और क्या सभी नेताओं को भ्रष्ट कहना सही होगा? हम सभी जानते हैं कि चुनाव के समय हम ये नहीं समझ सकते कि कौन सा नेता भ्रष्ट होगा या कौन जनहित में काम करेगा। इसलिए सभी नेताओं को हटाना और नए नेताओं का चुनाव करना कोई विकल्प नहीं होना चाहिए। हमें ये समझने की ज़रूरत है कि जब तक हम लोग समाज को जाति व धर्म के नाम पे बांटना बंद नहीं करेंगे, तब तक राजनीति में भी जातिवाद को ख़त्म नहीं किया जा सकता। राजनेता जाति का, धर्म का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि हम लोग इन सब पर विश्वास करते हैं और कई बार इन सब के आधार पर अपने शासकों का चुनाव भी करते हैं। जब तक हम सब इन सीमाओं से ऊपर नहीं उठेंगे, तब तक वास्तविक लोकतंत्र नहीं आएगा। तो आइए बढ़ते हैं अपने लास्ट टॉपिक की ओर, जो है लोकतंत्र की पुनर्परिभाषा। कक्षा नौ में हमने लोकतंत्र की एक परिभाषा पढ़ी थी, जिसके अनुसार लोकतंत्र शासन का वह स्वरूप है जिसपे लोग अपने शासकों का चुनाव खुद करते हैं।
धीरे धीरे हमने लोकतंत्र के अन्य पहलुओं को जाना और इसकी परिभाषा को गहराई से समझा। हमने जाना कि एक लोकतांत्रिक व्यवस्था को लोकतांत्रिक बनाए रखने के लिए लोगों द्वारा चुने गए शासक ही सारे फैसले लेने चाहिए। चुनाव में लोगों को अवसर और विकल्प दोनों ही मिलने चाहिए। हमने ये भी समझा कि एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में लोगों को सामाजिक तथा आर्थिक अधिकारों को देना अति आवश्यक है और एक लोकतांत्रिक व्यवस्था से लोगों की कुछ उम्मीदें होती हैं, जिन्हें पूरी करने की कोशिश करना लोकतांत्रिक सरकार का दायित्व होना चाहिए। अब ये आपके ऊपर है कि आप एक अच्छी लोकतांत्रिक व्यवस्था को कैसे परिभाषित करते हैं। तो आप स्क्रीन में देख सकते हैं, ये एक बॉक्स दिया गया है, आप इसमें अपना नाम लिखें। जैसे मेरा नाम कविता है तो मैं लिख सकती हूँ कि कविता की अच्छे लोकतंत्र की परिभाषा। उसके बाद अपनी परिभाषा दीजिए और उस लोकतंत्र की विशेषताओं को कुछ बिंदुओं को आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो आज हमने बात की लोकतंत्र के आगे आने वाली चुनौतियों की। सबसे पहले हमने जाना कि लोकतंत्र की चुनौतियों का मतलब क्या है। फिर हमने चर्चा की कि लोकतांत्रिक चुनौतियों को हम कैसे तीन प्रकारों में बांट सकते हैं और इन तीन प्रकार की चुनौतियों के बारे में भी हमने विस्तार से पढ़ा। हमने ये भी समझने की कोशिश की कि कैसे राजनीति में सुधार किए जा सकते हैं और अंत में हमने बात की लोकतंत्र की पुनर्परिभाषा की। इसी के साथ हम ये अध्याय यहाँ समाप्त करते हैं। आशा है आपको इस अध्याय को पढ़ के लोकतांत्रिक व्यवस्था के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानने का मौका मिला होगा। धन्यवाद।